नमस्कार, मैं डॉक्टर ओम प्रकाश बैरवा, सहायक आचार्य संस्कृत, राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय झालावाड़। आज हम ऋग्वेद के प्रथम मंडल के एक सौ चौवनवें सूक्त विष्णु सूक्त का अध्ययन करेंगे। इसके ऋषि दीर्घतमा, देवता विष्णु तथा छंद त्रिष्टुप है। इस मंत्र में ऋषि ने विष्णु के तीन डगों में संपूर्ण लोकों की स्थिति बतलाई है तथा विष्णु की तुलना सिंह से की गई है। प्रेतद्विष्णु स्तवत वीर्येण मृगो न भीमे कुचरो गिरिष्ठा। यस्योरुषु त्रिषु विक्रमणेषु अधिक्षीयन्ते भुवनानि विश्वा। प्रतद्विष्णुः स्तवते वीर्येण मृगः न भीमः कुचरः गिरिष्ठः। यस्य उरुषु त्रिषु विक्रमणेषु अधिक्षीयन्ति भुवनानि विश्वा। यस जिस विष्णु के उरुसु विस्तीर्ण त्रिषु तीन विक्रमणेषु डगों में विश्वा संपूर्ण भुवनानी लोक अधिक्षीयन्ति निवास करते हैं या संपूर्ण लोक आ जाते हैं। जिस विष्णु के विस्तीर्ण तीन डगों में संपूर्ण लोक आ जाते हैं अथवा आश्रय लेकर निवास करते हैं। तत् उस विष्णु विष्णु के वीर्येण वीर कार्यों की प्रस्तवते स्तुति ने उसी प्रकार की जाती है जिस प्रकार भीम में भयानक कुचरह कुत्सित हिंसा आदि कार्य करने वाले या स्वतंत्रता पूर्वक भूमि पर विचरण करने वाले गिरिष्ठा पर्वत आदि उन्नत प्रदेशों में रहने वाले मृग है, मृग के कई अर्थ होते हैं। सिंह भी होता है, हिरण भी होता है। अर्थात जो चार पैर वाले जो पशु हैं, जो भोजन की तलाश में विचरण करते रहते हैं, भोजन को खोजते रहते हैं, इसलिए प्राचीन काल में सभी चार पैरे, पैर वाले पशुओं को मृग कहा जाता था। बाद में मृग का अर्थ संकुचित होकर के केवल हिरण के लिए प्रयुक्त होने लगा। जिस विष्णु के विस्तीर्ण तीन डगों में संपूर्ण लोक आ जाते हैं अथवा आश्रय लेकर निवास करते हैं, उस विष्णु के वीर कार्यों की स्तुति उसी प्रकार की जाती है जिस प्रकार भयानक कुत्सित हिंसा आदि कार्य करने वाले या स्वतंत्रता पूर्वक भूमि पर विचरण करने वाले, पर्वत आदि उन्नत प्रदेशों में रहने वाले सिंह आदि की स्तुति की जाती है। स्तवते स्तु धातु से कर्म कारक में लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन वैदिक रूप है। लोक में या लौकिक संस्कृत में स्तूयते रूप बनेगा। सायण ने स्तवते को कर्मवाच्य में मानकर स्तूयते अर्थ किया, परंतु पीटरसन इसे ठीक नहीं मानते, उनके अनुसार यह कर्तृवाच्य ही है। कुचरह कुचर और ट प्रत्यय से सायण ने कुचरह का अर्थ कुत्सित हिंसा आदि कर्म करने वाला किया है। पीटरसन ने इसका अर्थ स्वतंत्रता पूर्वक विचरण करने वाला किया है। गिरिष्ठा गिरीशु तिष्ठति अर्थ में गिरी स्था क्विप धातु प्रत्यय से सायण ने इसका अर्थ उन्नत प्रदेश में रहने वाला है किया है। पीटरसन और मैकडोनल्ड ने इसका अर्थ पर्वतों में विचरण करने वाला किया है। विश्वा विश्व पद प्रथमा विभक्ति बहुवचन लौकिक संस्कृत में विश्वानी रूप बनेगा। विक्रमणेशु वि उपसर्ग पूर्वक क्रम धातु से लुट लका लुट का अन होकर लुट प्रत्यय लुट का अन होकर के विक्रमण बनता है। सप्तमी विभक्ति बहुवचन। अधिक्षियंती अधि उपसर्ग पूर्वक छी धातु से लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन में बनता है।
अब एक कथा और का अध्ययन कर लेते हैं। एक बार भगवान शिव और पार्वती के दोनों पुत्रों गणेश और कार्तिकेय के बीच विवाद हुआ कि प्रथम पूजा कौन से देव की होनी चाहिए। अंत में इस समस्या को सुलझाने के लिए देवर्षि नारद ने शिव को निर्णायक बनाने की सलाह दी। शिव ने सोच विचार कर एक प्रतियोगिता आयोजित की, जो अपने वाहन पर सवार होकर समस्त तीर्थ स्थान और संपूर्ण पृथ्वी की परिक्रमा करके सबसे पहले लौटेंगे, वे ही पृथ्वी पर प्रथम पूजा के अधिकारी होंगे। कार्तिकेय ने शिव और पार्वती जी का आशीर्वाद लिया और अपने वाहन मोर पर तुरंत सवार होकर पृथ्वी की परिक्रमा करने के लिए निकल पड़े। इधर गणेश जी सोच में पड़ गए कि मेरा वाहन तो चूहा है, चूहा छोटा सा है और हम थोड़े मोटे से हैं, चूहा धीमी गति से भी चलता है, इस तरह तो हमारी हार पक्की है, कोई उपाय सोचना पड़ेगा, हमसे तो परिक्रमा नहीं लगाई जाएगी। तब गणेश जी ने सोचा, माता पिता में संपूर्ण तीर्थ निवास करते हैं, यदि मैं इनकी परिक्रमा कर लूँगा तो मुझे समस्त तीर्थ और समस्त पृथ्वी की परिक्रमा करने का फल मिल जाएगा। यह सोचकर श्री गणेश जी ने अपनी माँ पार्वती और पिता शिव से आशीर्वाद लिया और अपने माता पिता की सात बार परिक्रमा की और शांत भाव से उनके सामने हाथ जोड़कर खड़े रहे। बाद में कार्तिकेय अपने वाहन मयूर पर सवार हो पृथ्वी का चक्कर लगाकर लौटे तथा उसने कहा कि मैंने यह प्रतियोगिता जीत ली है क्योंकि गणेश जी अभी यहीं खड़े हैं। तब शिव कहते हैं कि पुत्र गणेश तुमसे भी पहले ब्रह्मांड की परिक्रमा कर चुका है, वही प्रथम पूजा का अधिकारी होगा, क्योंकि माता पिता में ही संपूर्ण ब्रह्मांड निवास करता है या माता पिता ब्रह्मांड से भी परे हैं। इसी जिस प्रकार से इसमें माता पिता को ही संपूर्ण ब्रह्मांड मान लिया गया और गणेश जी को विजेता घोषित कर दिया गया, इसी प्रकार से हो सकता है कि किसी प्राचीन काल में किसी समय पर कोई प्रतियोगिता हुई होगी, उस प्रतियोगिता में विष्णु ने तीन डग भूमि को छलांग अर्थात जंप लगाकर जीत लिया होगा तथा तीन डग भूमि को तीनों लोक मान लिया होगा। बाद में राजा बलि और वामन अवतार की कथा कल्पित कर ली गई होगी।